हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आज हम सबसे पहली बार ऑप्शन से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। ओके, और ऑप्शंस में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट में एक्चुअली आज के दिन में क्या होता हुआ नजर आ सकता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ फॉरेन मार्केट के बारे में आपको बताऊंगा ताकि यहाँ पर आपको एक आइडिया आ सके कि एग्जैक्टली फॉरेन मार्केट में चल क्या रहा है। तो आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग 1.10% की यहाँ पर Dow Jones में गिरावट होती हुई दिखाई दी है आपको, जो कि आपके सामने है। ओके, एज वेल एज कल निफ्टी ने भी एक अहम सपोर्ट था वो तोड़ दिया। निफ्टी ने भी अपनी जो कॉल का रेशो था जहां से हम पैसे बना रहे थे वो भी तोड़ दिया। तो एग्जैक्टली अब क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले हम निफ्टी पे आ जाते हैं। निफ्टी 18,106 पे यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है। ओके, तो यहाँ पर आप देखिए अभी तक जो मार्केट क्या काम कर रही थी, अभी तक ये निफ्टी का 15 मिनट्स का चार्ट है। तो आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर 20 डीएमए को सपोर्ट करके चीजें ऊपर नीचे होती हुई नजर आ रही थी और यहाँ पर फिर इसने 200 डीएमए को टच किया और टच करके यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये तो 200 डीएमए को इसने क्या कर दिया, तोड़ दिया है। अब आप कहेंगे कि सर ये 200 डीएमए तो यहाँ पर भी तोड़ा था, बट यहाँ से बाउंस बैक हो गई, यहाँ पर भी तोड़ा था, यहाँ से बाउंस बैक हो गई, तो यहाँ से भी तो बाउंस बैक हो सकती है। तो देखिए आपको चीजें समझनी होगी, आपको थोड़ा सा कैंडल्स का चार्ट पैटर्न, कैंडल्स का बिहेवियर, वो चीजें समझनी होगी। अगर आप उसमें मास्टरी कर लेते हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप यहाँ पर चीज़ों को समझ पाएंगे। यहाँ पर जो कैंडल्स थी वो पॉजिटिव कैंडल्स थी, यहाँ पर जो कैंडल क्रिएट होती हुई नजर आ रही है वो थोड़ी सी नेगेटिव कैंडल्स क्रिएट होती हुई नजर आ रही है। ओके, बट सामने हमें सपोर्ट भी नजर आता है। ये एक तो सपोर्ट 18,081 का है, एक सपोर्ट 18,050 का है, जो कि मुझे लगता है नहीं होल्ड कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि Dow Jones में एक बेहतरीन बड़ी गिरावट यहाँ पर देखी गई है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि मार्केट में एक गैप डाउन ओपन हो, और गैप डाउन के लिए जो ओपन हो तो कहाँ पर ओपन होता हुआ दिखाई दे सकता है, 18,050 के आसपास एक गैप डाउन हमें दिखाई दे सकता है। या फिर मैं यहाँ पर निफ्टी का एक चार्ट निकाल के दिखाता हूँ आपको, सॉरी निफ्टी का ही डेली चार्ट यहाँ पर देखते हैं। तो डेली चार्ट में हमें एक आइडिया आता हुआ दिखाई देगा कि कहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर हमारा नीचे का जो रेंज है 17,793, ओके, 17,793 की रेंज को भी ये यहाँ पर कैरी कर सकता है। या फिर आप मान के चलिए कि एक जो गिरावट है या फिर गैप डाउन है वो कहाँ तक आता हुआ दिखाई दे सकता है, तो वो सीधे 18,000 के आसपास का गैप डाउन, 17,963 के आसपास का गैप डाउन हमारा आ सकता है। और उसके बाद शायद यहाँ पर बाउंस बैक देखने को यहाँ पर मिल सकता है, बट बीच बीच में बाउंस बैक मिलता रहेगा, तो थोड़ा सा आज संभलने की जरूरत है। और यहाँ पर देखिए ये कॉल ऑप्शन है, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि किस तरीके से चीजें यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही थी। कल हमने यहाँ पर प्रॉफिट भी बनाया था, यहाँ पर खरीद के यहाँ सेल किया था, फिर यहाँ पर खरीद के यहाँ पर आस, यहाँ पर आसपास सेल किया था। बट यहाँ पर आप देखेंगे तो इसने लास्ट मोमेंट में लगभग दो बज के पैंतालीस मिनट पे एक बड़ी रेड कैंडल बनाई और यहाँ पर चीजें गिरती हुई नजर आई। मुझे नहीं लगता जिस तरीके का यहाँ पर मार्केट का बिहेवियर है, यहाँ पर याद रखिए जैसे ही इस लेवल को तोड़ेगा तो सबसे पहले अगर गैप डाउन ओपन हो रहा है तो याद रखिए गैप डाउन ओपन होते ही साथ तो ये लेवल्स तो यहाँ पर ऑलरेडी टूटे हुए हैं। ओके, तो मुझे नहीं लगता चीजें यहाँ पर होल्ड कर होल्ड करने वाली है और चीजें थोड़ी सी शायद यहाँ पर बेकार होती हुई नजर आ सकती है। तो 18,100 का ये कॉल ऑप्शन है। इसके अलावा मैं अठारह हजार, अठारह हजार के आसपास का अगर मैं यहाँ पर देखूँ, क्योंकि अगर निफ्टी गैप डाउन ओपन होती है और मैं इसका कॉल ऑप्शन देखूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि गैप डाउन यहाँ पर भी ओपन हुआ है, चीजें यहाँ पर आके फिर शायद थोड़ा सा बाउंस बैक दिखा सकती है। पी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए वो तो स्ट्रेटेजी हम कब बनाएंगे, मार्केट का बिहेवियर देख के। ओके, उसी टाइम यहाँ पर बिहेवियर, उसी टाइम यहाँ पर निफ्टी के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या चलता हुआ नजर आ सकता है। बट अभी कहना बड़ा मुश्किल है कि मार्केट का को हमें यहाँ पर बाई करना चाहिए। ओके, हमें कॉल ऑप्शन बाई करना चाहिए या हमें पी ऑप्शन बाई करना चाहिए, वो हमें तभी मार्केट का बिहेवियर देख के पता चलेगी। यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर आप देखेंगे तो twenty eight D, sorry, eight D M A को यहाँ पर टच करके चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी है और शायद ये और, और बेहतरीन सपोर्ट के आसपास है। और चीजें यहाँ से आ, जैसे कि यहाँ पर अगर बात चल रही है निफ्टी गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पर एक अच्छे खासे तरीके से ये ऊपर की तरफ भागती हुई दिखाई दे सकती है और ये भी गैप अप में ओपन होके चीजें थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर जा सकती है। तो हमें यहाँ पर फिर उस मोमेंट पे हम अठारह हजार, अठारह हजार की जो पी है इसे यहाँ पर बाई करते हुए नजर आएंगे और अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर बनाएंगे। तो यह अठारह हजार पी या अठारह हजार की कॉल यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर मार्केट कितना गैप डाउन होता है और एट द मनी ही यहाँ पर हम प्ले करते हुए नजर आएंगे। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट आपको एक व्यू देना था कि मार्केट में यहाँ पर क्या हो सकता है, मार्केट यहाँ पर क्या करने की सोच रहा है, मार्केट यहाँ पर किस तरीके से बिहेवियर कर रहा था अभी तक, किस तरीके से पैसे बन रहे थे और अब यहाँ पर किस तरीके से पैसे बनेंगे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलती है। So thank you so much, God bless.